स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube channel PROVEKAR पर। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा, अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड के द्वारा जो परीक्षा का पेपर जो था वो लीक कर दिया गया था, आयोग के द्वारा ही हुआ था, आप सभी लोग जानते हैं। और बच्चों ने साथ में कई सारे टीचर्स थे, हम भी गए थे, तेईस तारीख को सुबह ही पहुँच गए थे। तो तेईस और चौबीस, तेईस तारीख को महाधरने का आयोजन हुआ। चौबीस तारीख को बारह एक बजे तक धरना हो पाया और हमारी बात को सुन लिया गया, क्योंकि पाँच सदस्यीय टीम गई थी, बात करके आई थी। और अगले दिन ही बारह एक बजे तक योगी जी का, जो हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, उनका आदेश आता है, ट्वीट आता है और परीक्षा को निरस्त कर दिया जाता है और लोगों पर कार्रवाई भी चल रही है, जैसा कि आप लोग एक दो दिन से न्यूज में देख भी रहे होंगे। साथ ही साथ 26 तारीख को रजत जी के द्वारा महाधरने का आयोजन किया गया था उत्तर प्रदेश शिक्षक भर्ती के लिए। सत्तानवे हजार उनकी मांग है, इक्यावन हजार और सत्रह हजार, ये कई बार बातें भी आ चुकी हैं सामने कि इतने पद खाली हैं, कहीं ये हो जाता है, हमारा अनुपात बराबर है, कई सारी चीजें। दूसरी चीज, शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन की बात करें तो 26 जनवरी 2024 को गठन हुआ था इसी साल। और इस शिक्षा सेवा चयन आयोग का जो सबसे पहले जो काम होगा वो यही होगा, यूपी पीजीटी टीजीटी की परीक्षा कराना। और दूसरा अगर नोटिफिकेशन जो सबसे पहले आएगा वो यूपी टीईटी का आएगा। तो क्या कुछ जानकारी है उत्तर प्रदेश शिक्षक भर्ती को लेकर के, उत्तर प्रदेश टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट को लेकर के, ये सारी चीजें हम यहाँ पर जानेंगे। और देखो, अगर आप लोग जिस तरीके से, क्योंकि अभी क्या था, आचार संहिता नहीं लगी थी और आप लोगों से कहा गया था रजत जी के द्वारा कि 26 तारीख को सभी को आना है, 27 है, कल महाधरने का आयोजन था, कुछ नहीं, कोई भी नहीं पहुँचा, चार छह दस लोग पहुँचे। ऐसे अगर आप अपनी बात मनवाएँगे तो कुछ नहीं होगा। चुनाव फिर आचार संहिता में क्या होगा कि कोई काम नहीं होंगे, और चुनाव के बाद क्या होगा आप सभी को पता है, फिर क्या, फिर बातों का मसला ही खत्म हो जाएगा। पहली चीज, पुलिस के अभ्यर्थी जो थे, शिक्षक जो थे, वो लोग धरने स्थल पे पहुँच के इतना भयंकर प्रदर्शन किए कि सरकार हिला दिए। ऐसे आप समझ लो परीक्षा का पेपर निरस्त ही करना पड़ा। आप लोगों में वो उत्साह नहीं दिख रहा है और कहीं ना कहीं इसके लिए आप सभी लोग जिम्मेदार हैं। अगर ये उत्साह अभी भी नहीं दिखा ना, तो आप लोग समझ सकते हैं कि आपको क्या खामियाजा भुगतना पड़ेगा। पिछले पांच सालों से आप देख ही रहे होंगे, क्योंकि उन सरकार की नजर में, शिक्षा मंत्री की नजर में शिक्षक छात्र अनुपात बराबर चल रहा है, तो इसलिए आप समझ सकते हैं। दूसरी चीज मैं आपको बता देता हूं, आप सभी लोग देखेंगे यूपी टीटी अधिसूचना जारी 12 मार्च से अभ्यर्थी कर सकेंगे आवेदन पीएनपी। सबसे पहले तो ये न्यूज बिल्कुल गलत है, अफवाह फैलाई जा रही है। अगर कोई भी छात्र या शिक्षक इस न्यूज को बता रहे हैं तो ये बिल्कुल गलत है, ऐसा कुछ नहीं है, ये अफवाह फैलाई जा रही, इस चीज को एडिट किया गया है। और कई जगह पर हमने देखा, आज ही देखा था, आज के वीडियो में कई एक चैनल, एक दो चैनल पे, लेकिन ऐसा नहीं। दूसरा, ये न्यूज़ बिल्कुल सही है कि मदरसों से भी शिक्षक भर्ती नए आयोग से ही होगी और इसके लिए वहाँ पर एक धरना भी चल रहा था इको गार्डन में। हम लोग जब गए थे तेईस तारीख को तो हमने देखा था और उनहत्तर हजार वाली बहाली वालों का जो कुछ सिस्टम था हमने पता नहीं किया था, पर उनका भी धरना चल रहा था, थोड़े लोग बैठे थे, उसमें कुछ घपला हुआ था, उस चीज को लेकर के चल रहा था। तो ये बिल्कुल गलत है। हाँ, ये जरूर है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा को लेकर बेसिक, माध्यमिक, उच्च प्राथमिक और मदरसा शिक्षकों की जो नियुक्ति है उसके बारे में है, आयोग सोच रहा है, ये बात बिल्कुल सही है। ठीक है, इसके बाद में फरवरी से पहले शिक्षा सेवा चयन आयोग से भर्ती विज्ञप्ति मुश्किल। अब देखो यहाँ पर ये न्यूज़ जरूर सही है, ये पहले आई थी फरवरी से पहले, बहुत मुश्किल है ये कहा गया था जनवरी में, न्यूज़ बिल्कुल सही था, लेकिन धीरे धीरे फरवरी भी निकल गई और आपके सामने अभी भी कोई नोटिफिकेशन नहीं जारी हुई। अगर आप कहीं वेबसाइटों पर देखेंगे तो जल्द सूचना जारी होने का आपको वर्णन मिलेगा। साथ ही साथ युवाओं के हक के लिए करेंगे संघर्ष अजय राय। अब देखो ये आज क्या अखबार है, इसमें क्या है, लखनऊ में बीटीसी, डीएलएड, टीईटी, सीटीईटी उत्तीर्ण अभ्यर्थियों का एक प्रतिनिधि मंडल प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष पूर्व मंत्री अजय राय से कांग्रेस मुख्यालय में मिला है। इस पर राय ने उन्हें भरोसा दिलाया कि वे सरकार से भर्ती प्रक्रिया शुरू करने की मांग करेंगे, बेरोजगार को उनका हक दिलाने के लिए निरंतर सक्रिय रहेंगे। प्रतिनिधि मंडल में शामिल युवाओं ने बताया कि पिछले पांच वर्षों से प्राथमिक शिक्षा विभाग में भर्ती नहीं हुई है। सभी को पता है रजत जी हैं, ये वहां पर लगभग 24-25 दिनों से अनवरत धरना दे रहे हैं, पर इनका समर्थन करने के लिए वही कोई 20, 25, 30 ही अभ्यर्थी वहां पर पहुंचते हैं, है ना। अगर आपको अपने हक की लड़ाई लड़नी है तो उनका समर्थन करना पड़ेगा, क्योंकि एक ही लोग आपके हक की लड़ाई लड़ रहा है, वो है रजत सिंह। आप सभी लोग जानते नहीं जानते हैं तो जान लीजिए। इसके पहले एक अभिषेक जी और थे, वो अभी काफी समय से नहीं देखे देखा है उनको हमने धरने में। हाँ, कल उनसे बात जरूर हुई थी, कह रहे थे हाँ चल तो रहा है, लेकिन वो नहीं उपस्थित हैं अभी वहां पे। ठीक है, तो इसलिए आपसे कहते हैं अब आपको क्या करना है, आप सभी लोग समझदार, और जो भी करना होगा हम आपको क्लियर करके एक बार बात करके आज मैं आपको कल बताऊंगा या आज ही शाम को बताऊंगा शॉर्ट के माध्यम से, सभी लोग देखिएगा। क्योंकि अगर ये आवाज अभी दब गई ना तो आप सभी को पता है कि कितने वर्ष फिर आपकी आवाज दबी रहेगी, जब तक उन्नीस पाँच चौबीस, चौबीस पाँच उनतीस, दो हजार अट्ठाईस उनतीस की तरफ आपकी आवाज को फिर दोबारा से ऊपर लाया जाएगा। इसके पहले कुछ नहीं होगा। जैसे पीछे पांच सालों तक धरने चलते रहे छोटे मोटे, आप लोगों ने सहयोग कम किया, जिस वजह से आपको खामियाजा भुगतना पड़ रहा है, है ना। तो कहीं ना कहीं आप लोग ये समझ लीजिए, अगर आपको ये लग रहा है कि वैकेंसी आनी चाहिए, ये नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करे सरकार, ये कहा गया है, और कुछ उनहत्तर हजार शिक्षकों में अड़सठ सौ सीटों पर नियुक्त की मांग कर रहे हैं। इसी क्रम में अपना दल कार्यालय माल एवेन्यू पहुंचे हैं। मतलब ये जो हमने अभी आपको बताया था कुछ उनहत्तर सौ वाले में कुछ घपला हुआ था, उसकी मांग हो रही है। जैसा कि आप देख रहे हैं अड़सठ सौ सीटों पर यह भी धरना मेन गेट पर इको गार्डन में चल रहा था, क्योंकि उस दिन जब मैं गया था तेईस तारीख को तो मैंने सारी चीजें वहां पर देखी। इससे पहले मैं धरने में एक भी बार नहीं गया, क्योंकि इतना बड़ा जो उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती ने घोटाला हुआ था, इस वजह से मैं भी गया।
पर मैंने वहाँ पर जब देखा जाके तब हमको ये पता चला कि एक इनका धरना तीन सौ पैंसठवां या इकसठवां दिन था इनके धरने का, सोचो जरा। लेकिन वहाँ पर क्या है कि अड़सठ सौ सीटों की मांग कर रहे हैं ना, अड़सठ सौ अभ्यर्थी नहीं पहुँच रहे हैं। वो लोग घर से ही चाहते हैं। आठ सौ इनमें से अगर आठ सौ भी पहुँच जाए ना तब भी बहुत बड़ा दबाव बने। आठ सौ नहीं पहुँच रहे हैं, मुश्किल से बीस पच्चीस से हमको ज्यादा नहीं दिखे अभ्यर्थी। अब आप बताओ कैसे क्या होगा। आपने उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती का पेपर लीक हुआ, आपने देखा कि किस प्रकार से विद्यार्थियों ने सपोर्ट किया, उसमें भी सारे नहीं गए। पहले दिन वही थे सात पाँच छः सात हजार के आसपास, दूसरे दिन हम मान लो कि बारह पंद्रह हजार हो गए होंगे। शिक्षकों का समर्थन था, बारह पंद्रह हजार की भीड़ भी बहुत होती है, है ना। तो यहाँ पर तो आठ सौ भी नहीं आ रहे, फिर मांग कैसे पूरी हो जाए इतनी जल्दी। तीन सौ इकसठवां दिन तो शायद उस दिन ही था, तेईस तारीख को हम गए थे, आज सत्ताईस हो गई, पैंसठ या छाछठवां दिन होगा। इसके बाद जो ये धरना था इसका उन्नीसवां या इक्कीसवां दिन था, हमको एक्चुअल में याद नहीं है, जो उत्तर प्रदेश प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए जो रजत जी धरना कर रहे हैं बैठे, अनवरत धरना चल रहा है उन्नीस बीस दिन से, उस दिन था तेईस तारीख को, अभी और दिन बढ़ गए, छब्बीसवां पच्चीसवां या छब्बीसवां दिन होगा आज शायद। तो इस प्रकार से अगर आप लोगों का सपोर्ट नहीं रहेगा तब तक कुछ नहीं होगा, ये चीज आप लोग भी जानते हैं और आप लोगों को इसके लिए घर से निकलना पड़ेगा। अगर घर से नहीं निकलेंगे तो फिर भर्ती की उम्मीद आगे पांच सालों तक छोड़ दें ये चुनाव के बाद, ठीक है। अभी ना तो कोई उत्तर प्रदेश है टीईटी का नोटिफिकेशन जारी हुआ, ना ही कोई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का। और दूसरी चीज, कल की बैठक में एक चीज ये क्लियर हुई कि सत, अगर भर्ती आएगी तो सत्रह हजार ही आएगी। तो आप सोच लो फिर सत्रह हजार में क्या होगा, जब साठ हजार में बच्चों को ये लग रहा था एक सौ बीस तीस मेरिट जाएगी, ये हालात हैं उत्तर प्रदेश के जहां पर पेपर होने से पहले पर्चा लीक हो जाता है, आप सभी जानते हैं। तो फिर सत्रह हजार में आपका क्या होगा, भीड़ उतनी होगी उससे कम नहीं होगी, आप सभी जानते हैं। अदर स्टेट के बच्चे फॉर्म डालेंगे, आपके स्टेट में पहले से ऑलरेडी बीस बाईस लाख उपस्थित हैं, तो आप सोचो जरा क्या होगा। इसलिए अगर भर्ती इक्यावन हजार से कम आती है तो आप समझ लो बहुत मुश्किल होगा। भर्ती अगर सत्तानवे हजार लानी है तो आपको सपोर्ट समर्थन सब कुछ करना पड़ेगा, ये खूब मान लो। आज मैं बात करूंगा रजत सर से, रजत जी से, और आपको बताऊंगा कि क्या करना। अगर वहां उनसे कुछ हमको पता चलेगा, कोई बात ऐसी पता चलेगी जो आप जहां पर आपके लोगों के समर्थन की जरूरत होगी तो आपको बताऊंगा। निवेदन ये करूंगा कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, हर एक दोस्त तक पहुंचाना। उम्मीद करेंगे कि अगर आप लोग पहुंचाएंगे तो हम आपके लिए हमेशा खड़े रहेंगे। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको अब करना क्या है आज बात करके, ठीक है। इस वीडियो को इतना ज्यादा शेयर करिए, हर एक बच्चे तक पहुंचा दीजिए। साथ ही साथ चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और टेलीग्राम का ग्रुप लिंक है उसको ज्वाइन करिए। और जो भी अपडेट रहेगा हम आपको बताएंगे। हम तो आज जाने की सोच रहे थे पर नहीं जा पाए, थोड़ा तबीयत का इशू चल रहा है अभी। उस दिन से तेईस तारीख से दो दिन आ रहा, सही से खाना पीना हुआ ना तो शरीर थोड़ा ढीला पड़ गया, तो अब थोड़ा स्वस्थ हो हम ये सोच रहे थे। एक तो भाई ये रहता है कि चुनाव आयोग की अगर चुनाव आयोग के द्वारा अगर डेट निकाल दी गई ना तो आचार संहिता लग जाएगी, फिर कुछ नहीं होगा।
ठीक है, तो इसलिए अगर आपको कुछ करना है, आपको ये लग रहा है कि हमको नौकरी चाहिए ही चाहिए है, तो इस वीडियो को शेयर करना दोस्तों तक, और जो भी जो कुछ होगा मैं आपको शाम को बताऊंगा। ठीक है, धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।